परमेश्वर के दैनिक वचन। सृष्टिकर्ता का धार्मिक स्वभाव वास्तविक और स्पष्ट है। जब नीनवे के लोगों के प्रति परमेश्वर का हृदय परिवर्तन हुआ, तो क्या उसकी दया और सहनशीलता एक दिखावा थी? बिल्कुल नहीं। तो फिर परमेश्वर द्वारा इस एक स्थिति से निपटने के दौरान उसके स्वभाव के इन दो पहलुओं के बीच बदलाव से क्या दिखाया गया है? परमेश्वर का स्वभाव पूरी तरह से संपूर्ण है। वो बिल्कुल भी विभाजित नहीं है। चाहे वो लोगों पर कोप प्रकट कर रहा हो या दया और सहनशीलता दिखा रहा हो, ये सब उसके धार्मिक स्वभाव की अभिव्यक्तियां हैं। परमेश्वर का स्वभाव जीवंत और एकदम स्पष्ट है। वो अपने विचार और रवैये चीजों के विकसित होने के हिसाब से बदलता है। नीनवे के लोगों के प्रति उसके रवैये का रूपांतरण मनुष्य को बताता है कि उसके अपने विचार और युक्तियां हैं। वो कोई मशीन या मिट्टी का पुतला नहीं है, बल्कि स्वयं जीवित परमेश्वर है। वो नीनवे के लोगों से क्रोधित हो सकता था, वैसे ही जैसे उनके रवैये के कारण उसने उनके अतीत को क्षमा किया था। वो नीनवे के लोगों के ऊपर दुर्भाग्य लाने का निर्णय ले सकता था और उनके पश्चाताप के कारण वो अपना निर्णय बदल भी सकता था। लोग नियमों को कठोरता से लागू करना और ऐसे नियमों का परमेश्वर को सीमांकित और परिभाषित करने के लिए उपयोग करना पसंद करते हैं, वैसे ही जैसे वे परमेश्वर के स्वभाव को समझने के लिए सूत्रों का उपयोग करना पसंद करते हैं।
इसलिए जहां तक मानवीय विचारों के दायरे का संबंध है, परमेश्वर न तो सोचता है, न ही उसके पास कोई ठोस विचार हैं। वास्तव में परमेश्वर के विचार चीजों और वातावरण में परिवर्तन के अनुसार निरंतर रूपांतरण की स्थिति में रहते हैं। जब ये विचार रूपांतरित हो रहे होते हैं, तब परमेश्वर के सार के विभिन्न पहलू प्रकट हो रहे होते हैं। रूपांतरण की इस प्रक्रिया के दौरान ठीक उसी क्षण जब परमेश्वर अपना मन बदलता है, तब वो मानव जाति को अपने जीवन का वास्तविक अस्तित्व दिखाता है और ये भी दिखाता है कि उसका धार्मिक स्वभाव गतिशील जीवन शक्ति से भरा है। उसी समय परमेश्वर मानव जाति के सामने अपने कोप, अपनी दया, अपनी प्रेममय करुणा और अपनी सहनशीलता के अस्तित्व की सच्चाई प्रमाणित करने के लिए अपने सच्चे प्रकाशनों का उपयोग करता है। उसका सार चीजों के विकसित होने के ढंग के अनुसार किसी भी समय और स्थान पर प्रकट हो सकता है। उसमें एक सिंह का कोप और एक माता की ममता और सहनशीलता है। उसका धार्मिक स्वभाव किसी भी व्यक्ति द्वारा प्रश्न किए जाने, उल्लंघन किए जाने, बदले जाने या तोड़े मरोड़े जाने की अनुमति नहीं देता। समस्त मामलों और सभी चीजों में परमेश्वर का धार्मिक स्वभाव अर्थात परमेश्वर का कोप और उसकी दया किसी भी समय और स्थान पर प्रकट हो सकती है। वो समस्त सृष्टि के प्रत्येक कोने में इन पहलुओं को मार्मिक अभिव्यक्ति देता है और हर गुजरते पल में उन्हें जीवंतता के साथ लागू करता है।
परमेश्वर का धार्मिक स्वभाव समय या स्थान द्वारा सीमित नहीं है। दूसरे शब्दों में, परमेश्वर का धार्मिक स्वभाव समय या स्थान की बाधाओं के अनुसार यांत्रिक रूप से व्यक्त या प्रकाशित नहीं होता, बल्कि किसी भी समय और स्थान पर बिल्कुल आसानी से व्यक्त और प्रकाशित होता है। जब तुम परमेश्वर को अपना मन बदलते और अपने कोप को थामते और नीनवे के लोगों का नाश करने से पीछे हटते हुए देखते हो, तो क्या तुम कह सकते हो कि परमेश्वर केवल दयालु और प्रेमपूर्ण है? क्या तुम कह सकते हो कि परमेश्वर का कोप खोखले वचनों से युक्त है? जब परमेश्वर प्रचंड कोप प्रकट करता है और अपनी दया वापस ले लेता है, तो क्या तुम कह सकते हो कि वो मनुष्यों के प्रति सच्चा प्रेम महसूस नहीं करता? ये प्रचंड कोप परमेश्वर द्वारा लोगों के बुरे कार्यों के प्रत्युत्तर में व्यक्त किया जाता है। उसका कोप दोषपूर्ण नहीं है। परमेश्वर का हृदय लोगों के पश्चाताप से द्रवित हो जाता है और ये पश्चाताप ही उसका हृदय परिवर्तन करवाता है। जब वो द्रवित महसूस करता है, जब उसका हृदय परिवर्तन होता है और जब वो मनुष्य के प्रति अपनी दया और सहनशीलता दिखाता है, तो ये सब पूरी तरह से दोषमुक्त होते हैं। ये स्वच्छ, शुद्ध, निष्कलंक और मिलावट रहित हैं। परमेश्वर की सहनशीलता ठीक वही है। सहनशीलता जैसे कि उसकी दया, सिवाय दया के कुछ नहीं है। उसका स्वभाव मनुष्य के पश्चाताप और उसके आचरण में भिन्नता के अनुसार कोप या दया और सहनशीलता प्रकाशित करता है।
चाहे वो कुछ भी प्रकाशित या व्यक्त करता हो, वो सब पवित्र और प्रत्यक्ष है। उसका सार सृष्टि की किसी भी चीज से अलग है। जब परमेश्वर अपने कार्यों में निहित सिद्धांतों को व्यक्त करता है, तो वे किसी भी त्रुटि या दोष से मुक्त होते हैं, और ऐसे ही उसके विचार, उसकी योजनाएं और उसके द्वारा लिया जाने वाला हर निर्णय और उसके द्वारा किया जाने वाला हर कार्य है। चूंकि परमेश्वर ने ऐसा निर्णय लिया है और चूंकि उसने इस तरह कार्य किया है, इसलिए इसी तरह से वो अपने उपक्रम भी पूरे करता है। उसके उपक्रमों के परिणाम सही और दोष रहित इसलिए होते हैं क्योंकि उनका स्रोत दोष रहित और निष्कलंक है। परमेश्वर का कोप दोष रहित है। इसी प्रकार परमेश्वर की दया और सहनशीलता, जो पूरी सृष्टि में किसी के पास नहीं है, पवित्र एवं निर्दोष हैं और विचारपूर्ण विवेचना और अनुभव पर खरी उतर सकती हैं। नीनवे की कहानी की अपनी समझ के माध्यम से क्या तुम लोग अब परमेश्वर के धार्मिक स्वभाव के सार का दूसरा पक्ष देखते हो? क्या तुम परमेश्वर के अद्वितीय धार्मिक स्वभाव का दूसरा पक्ष देखते हो? क्या मनुष्यों में से किसी का इस प्रकार का स्वभाव है? क्या किसी में इस प्रकार का कोप, परमेश्वर का कोप है? क्या किसी में वैसी दया और सहनशीलता है जैसी परमेश्वर में है? सृष्टि में ऐसा कौन है जो इतना बड़ा कोप कर सकता है और मानव जाति को नष्ट करने या उस पर विपत्ति लाने का निर्णय ले सकता है?
मनुष्य पर दया करने, उसे सहन करने, क्षमा करने और परिणाम स्वरूप मनुष्य को नष्ट करने का अपना पिछला निर्णय बदलने योग्य कौन है? सृष्टिकर्ता अपना धार्मिक स्वभाव अपनी अनोखी पद्धतियों और सिद्धांतों के माध्यम से प्रकट करता है। वो किन्हीं लोगों, घटनाओं या चीजों द्वारा थोपे गए नियंत्रण या प्रतिबंधों के अधीन नहीं है। उसके अद्वितीय स्वभाव के कारण कोई उसके विचारों और युक्तियों को बदलने में सक्षम नहीं है। न ही कोई उसे मनाने और उसका कोई निर्णय बदलने में सक्षम है। समस्त सृष्टि में विद्यमान व्यवहार और विचारों की संपूर्णता उसके धार्मिक स्वभाव के न्याय के अधीन रहती है। वो कोप करे या दया, इसे कोई भी नियंत्रित नहीं कर सकता। केवल सृष्टिकर्ता का सार, या दूसरे शब्दों में सृष्टिकर्ता का धार्मिक स्वभाव ही ये तय कर सकता है। ऐसी है सृष्टिकर्ता के धार्मिक स्वभाव की अद्वितीय प्रकृति। नीनवे के लोगों के प्रति परमेश्वर के रवैये में हुए रूपांतरण का विश्लेषण करने और उसे समझने से क्या तुम लोग परमेश्वर के धार्मिक स्वभाव में पाई जाने वाली दया का वर्णन करने के लिए अद्वितीय शब्द का उपयोग कर सकते हो? हमने पहले कहा कि परमेश्वर का कोप उसके अद्वितीय धार्मिक स्वभाव के सार का एक पहलू है। अब मैं दो पहलुओं, परमेश्वर का कोप और परमेश्वर की दया को उसके धार्मिक स्वभाव के रूप में परिभाषित करूंगा। परमेश्वर का धार्मिक स्वभाव पवित्र है। वो उल्लंघन या प्रश्न किया जाना सहन नहीं करता।
वो चीज किसी भी सृजित या गैर सृजित प्राणी के पास नहीं है। वो परमेश्वर के लिए अद्वितीय और अनन्य दोनों है। कहने का तात्पर्य है कि परमेश्वर का कोप पवित्र और अनुल्लंघनीय है। इसी प्रकार परमेश्वर के धार्मिक स्वभाव का दूसरा पहलू परमेश्वर की दया भी पवित्र है और उसका भी उल्लंघन नहीं किया जा सकता। सृजित या गैर सृजित प्राणियों में से कोई भी परमेश्वर के कार्यों में उसका स्थान नहीं ले सकता या उसका प्रतिनिधित्व नहीं कर सकता, और न ही कोई सदोम के विनाश या नीनवे के उद्धार में परमेश्वर का स्थान ले सकता था या उसका प्रतिनिधित्व कर सकता था। ये परमेश्वर के अद्वितीय धार्मिक स्वभाव की सच्ची अभिव्यक्ति है।